फ्रेंड्स, poster making, ठीक है, यानी कि poster डिजाइनिंग, ये जो है फ्रेंड 11th and 12th के स्टूडेंट के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनेशन में भी पूछा जाता है। यानी कि आपको कोई टॉपिक दे दिया जाता है, कोई मुद्दा दे दिया जाता है और उस पर आपको लोगों को यानी कि पीपल को अवेयरनेस करना होता है एक poster के द्वारा, माने poster डिजाइनिंग करना है आपको और वो poster के माध्यम से लोगों को क्या करना है, अवेयरनेस करना है। तो वो जो है हम लोग कैसे डिजाइन करेंगे और उसमें क्या क्या format आएंगे और किस चीज को हमको ध्यान में रखना होगा, ये सारा का सारा हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे फ्रेंड। इस वीडियो में हम लोग सारा का सारा poster making या यूं कहिए कि poster डिजाइनिंग सीखेंगे कि हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है फ्रेंड। नमस्कार दोस्तों, मैं नागेंद्र अपने चैनल इंग्लिश स्टडी जोन पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मजे से होंगे फ्रेंड। तो अभी तक ले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कीजिए। तो चलिए फ्रेंड, हम लोग आज के वीडियो में ये देखते हैं कि poster making यानी कि poster को डिजाइन हम लोग कैसे करेंगे। Welcome back. तो फ्रेंड, हमारे चैनल इंग्लिश स्टडी जोन पर आपको फिर से पुनः एक बार स्वागत है। तो फ्रेंड, यहां पर जो है आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे poster making. और poster making ये जो एग्जामिनेशन में आता है तो वो आपका फोर मार्क्स आता है। कितने मार्क का? फोर मार्क्स आएगा। और इसको लिखना होता है फिफ्टी वर्ड्स में, ठीक है फ्रेंड, कोई ज्यादा नहीं है, फिफ्टी वर्ड्स में ही लिखना है। तो इसमें देखिए, अगर आपको इंग्लिश नहीं भी आती है आ, तो कोई दिक्कत नहीं है, और इसमें ग्रामर का यूज नहीं होता है, ना के बराबर होता है। अगर ग्रामर नहीं भी आता है तो आप बिना ग्रामर के माध्यम से भी आप एक अच्छा poster design कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं किन किन बातों को हमको ध्यान में रखना है poster design करते समय। तो सबसे पहले जो है फ्रेंड, यहां पर जो है फर्स्ट में जो है राइट इन अ बॉक्स, ये बात आपको ध्यान में रखें। poster जब भी लिखा जाएगा फ्रेंड, poster जब भी लिखा जाएगा तो आपको एक बॉक्स में लिखना है, ठीक है। जैसे कि आप शॉर्ट कंपोजिशन में जितना भी देखे हैं अभी तक ले, चाहे वो नोटिस राइटिंग हो, एडवर्टाइजमेंट राइटिंग हो, रिप्लाई राइटिंग हो, ठीक है फ्रेंड, तो सारा का सारा बॉक्स में ही लिखा जाता है। तो यहां पर जो अगर आप poster डिजाइनिंग कीजिएगा, poster बनाइएगा, तो वो बॉक्स में ही लिखाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कैची टाइटल। आपको इसमें एक टाइटल लगाना है, जो भी आपका मुद्दा है, इशू है, लोगों को अवेयरनेस है, यानी कि जो टॉपिक आपको दिया गया है उस पे आपको एक अच्छा सा हेडिंग लगाना है, टाइटल लगाना है, ठीक है। तो टाइटल कैसा होना चाहिए? तो आपको कैची होना चाहिए, यानी कि आकर्षक होना चाहिए, लोगों को, को माने लोग देखे तो उसको मतलब देखकर ही अट्रैक्ट हो जाए, ठीक है, आकर्षित हो जाए। अब ये जो टाइटल आपको लगाना है तो इन कैपिटल लेटर, अब ये जो होना चाहिए, अगर कैपिटल लेटर में लिखते हैं, कैपिटल लेटर में आप लिखते हैं तो बेटर होगा, बहुत अच्छा होगा, ठीक है। फिर है थर्ड है हमारा पिक्चर्स। अब पिक्चर्स का क्या काम, तो देखिए जो भी मुद्दा दिया गया है उससे रिलेटेड आपको एक पिक्चर ड्राइंग करना है। आप जितना बेस्ट बना सकते हो, जैसे आई डोनेशन हो गया तो आई का वहाँ पिक्चर आ जाएगा, ठीक है। अगर वाटर के ऊपर, सेव वाटर के ऊपर आपको अवेयरनेस करना है, ठीक है, उस पर poster डिजाइनिंग कर रहे हैं तो आपको वाटर का मतलब ये कर देना है, पिक्चर बना देना। जैसे कि एक नल बनाओ, नल में से एक पानी टपकता है ना, तो वो, वो इस तरह से बना दो। या डोंट स्मोकिंग के ऊपर है तो आप सिगरेट का इमेज बनाओ और उसमें क्रॉस मार्क लगा दो। तो इस तरह से है कि आपको पिक्चर ड्राइंग करना है, पिक्चर आपको ड्राइंग कर देना है, ठीक है, जो आपका टॉपिक हो उसका पिक्चर उससे रिलेटेड, ठीक है। फिर है फोर्थ है हमारा स्लोगन। अब आपको जो टॉपिक हो उसके हिसाब से आपका स्लोगन या तो सजेशन आपको देना है, यानी कि सुझाव देना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट हमारा फाइव है टाइम, वेन्यू एंड डेट। अगर आपको वो इवेंट करवा रहे हैं उस पर, ठीक है ना, अगर क्वेश्चन में दिया गया है कि वो जो है आप टाइम, वेन्यू एंड डेट भी मेंशन कीजिए, तो आप उसको भी मेंशन आपको कर देना है फ्रेंड। फिर है लास्ट है हमारा इशूड बाय। अब जो आप poster बन रहा है तो किसके द्वारा इशूड हो रहा है वो poster, मतलब वो गवर्नमेंट के द्वारा हो रहा है या किसी प्राइवेट कंपनी के द्वारा हो रहा है, मैंने जो हो रहा है ये जारी किया जा रहा है तो किसके द्वारा, नहीं कि वो आपको कंपनी या तो गवर्नमेंट जो भी आप, आपको क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कि आप सेव वाटर के थ्रू बना रहे हैं, माने कि सेव वाटर के लिए बना रहे हैं, लोगों को अवेयरनेस करें कि हाँ भाई जल है तो कल है, वाटर इज लाइफ, इस तरह से स्लोगन होता है ना, उसके द्वारा आप ये कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको वहां पे क्या कर देना है, issued by government of Jharkhand, government of India, इस तरह से होता है ना। तो आपको इशूड माने किसके द्वारा इशू, इशू किया जा रहा है वो भी लास्ट में आपको मेंशन कर देना है। तीन बातों को हमको ध्यान में लेकर एक अच्छा poster design करना है, यानी कि अच्छा poster बनाना है, ठीक है फ्रेंड। तो चलिए हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं और देखते हैं कि एक अच्छा poster हम लोग कैसे बनाएंगे। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं। तो गाइज सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन को देखेंगे कि किस तरह से क्वेश्चन आता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो है क्वेश्चन बोलता है मेक अ poster, मतलब क्या, एक poster बनाइए इन 50 वर्ड्स, 50 शब्दों में, ठीक है, टू मोटिवेट, लोगों को जागरूक करने के लिए, ठीक है, लोगों को जागरूक करने के लिए people for eye donation, eye donation के लिए आपको एक poster बनाना है जिसमें लोग जो है मोटिवेट हो, जागरूक हो, ठीक है। बिहार की ओर से, अब किसकी ओर से है, तो आई बैंक, माने आई बैंक के द्वारा ये जो है क्या हो रहा है, इशूड करना है आपको, ठीक है।
एम्स न्यू दिल्ली। अब ये कहाँ है? एम्स न्यू दिल्ली की तरफ से है। ठीक है फ्रेंड, यानी क्वेश्चन आप अच्छे ढंग से समझ गए होंगे कि आपको एक poster बनाना है 50 शब्दों में, जिसमें poster के जरिए आपको लोगों को जागरूक करना है, मोटिवेट करना है। ठीक है, अब ये जो है आपको किसके द्वारा जारी किया जा रहा है? तो एम्स न्यू दिल्ली के द्वारा। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले format के अनुसार यहां पर जो है एक कैची टाइटल लगाना है। ठीक है, सबसे पहले आपको एक टाइटल लगाना है। तो यहां पर टाइटल है डोनेट योर आईज, मतलब अपना आंखों का दान कीजिए। ठीक है, टू फिल कलर्स, और रंग को भर दीजिए, यानी कि रंगों को भरिए। रंगों को भरने के लिए आप क्या कीजिए, अपने आंखों को दान कीजिए। इन सम डार्क लाइफ, जो मतलब वैसे जीवन जिनकी अंधे जीवन में अंधेरा हो, हो, ठीक है ना, जिनकी जीवन में अंधेरा हो, उस अंधेरे जीवन में आप अपनी आंखों को दान कर एक रंग भरिए। ठीक है फ्रेंड, तो ये हमारा जो है जरूरी नहीं है कि यही हमारा टाइटल आएगा, कुछ और भी आप टाइटल लगा सकते हैं जो कैची होना चाहिए। ठीक है ना, मतलब यूनिक होना चाहिए टाइटल आपको। ठीक है, और उसके बाद जो है जैसा आपको टॉपिक रहेगा, जो आपको इशू रहेगा, जो मुद्दा दिया जाएगा, जो टॉपिक होगा, उसके अनुसार आपको इमेज बनाना है, पिक्चर बनाना है, चित्र बनाना है। तो जैसे कि आई डोनेट करने की बात की जा रही है, ठीक है, आई डोनेट करने की बात कीजिए तो यहाँ पर देखिए हम आई का चित्र बनाए हैं, आई ड्राइंग कर दिए हैं। मानते हैं मेरा थोड़ा ड्राइंग खराब है, अच्छा नहीं है, बट आप बनाइएगा तो एक सुसज्जित रूप से फर्निश्ड होना चाहिए, मतलब अच्छे ढंग से होना चाहिए। अगर मान लीजिए कि वाटर के ऊपर होता, सेव वाटर के ऊपर हम लोगों को जागरूक करना होता तो हम क्या करते, एक नल बनाते और नल से पानी टपका देते, वो हो जाता। अगर डोंट स्मोकिंग के ऊपर हमको poster बनाना होता तो एक सिगरेट छापते और सिगरेट पर हम क्रॉस मार्क का ये लगा देते। ठीक है, तो इस तरह से जो आपका टॉपिक रहेगा उस अनुसार आपको क्या करना है, आ, फिगर ड्रा करना है। ठीक है, अब उसके बाद तीन चार पॉइंट जो है, स्लोगन है, सजेशन है, जो आपको यहाँ पे डिनोट कर देना है, दिखा देना है। जैसे कि फर्स्ट है हमारा make your eyes alive after death, मतलब मेक योर आईज अलाइव मतलब अपनी आंखों को जिंदा रखिए, अपनी आंखों को जिंदा रखें आफ्टर डेथ, माने कि मरने के बाद भी। अब ये बात सही है, अगर आप अपनी आंख मरने के बाद अगर किसी को दान करते हैं, डोनेट करते हैं, तो आपके द्वारा कोई ना कोई और देखेगा ही, तो यानी कि आपकी आंखें क्या रहेंगी, जीवित रहेंगी। तो वही बोला बोल रहे हैं यहाँ पे कि make your eyes alive after death, मरने के बाद भी अपनी आंखों को जिंदा रखिए।
सेकेंड है eyes donation can make two blind people see, मतलब आंख का, आंखों की दान से दो व्यक्ति, दो अंधे व्यक्ति देख सकते हैं। जैसे कि फ्रेंड हम लोग जानते हैं कि एक आंखों से भी व्यक्ति देख सकता है। तो अगर आप अपनी आंखों, आंखें दान करते हैं, ठीक है, तो हर इंसान के पास दो आंखें होती है, तो एक एक आंख अगर दो व्यक्ति को लगाया जाए तो क्या वो देख सकता है कि नहीं देख सकता है। तो यही कहा जा रहा है कि आई डोनेशन मानी आंखों की दान can make two blind people see, मतलब दो व्यक्ति इसको क्या कर सकते हैं, इसे देख सकते हैं। नेक्स्ट है अ न्यू बिगनिंग, एक नई शुरुआत, ठीक है फ्रेंड, एक नई शुरुआत, ए न्यू विजन, एक नई सोच, ठीक है ना, एक नई सोच। तो इस तरह से आप चाहें तो और भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो जैसा है, मतलब ये हुआ इसमें poster डिजाइनिंग का मतलब कि आप जितना सुंदर बना सको, जितना यूनिक बनाओ, माने डिफरेंट। अब देखिए यहां पर जो है थोड़ा हम स्टार मार्क दे दिए हैं, डिजाइनिंग बना दिए। अब इसके जगह पर आप जो है ऐसे करके बड़ा वाला पॉइंट भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इस तरह से आप पॉइंट बना सकते हैं, वन टू थ्री भी लगा सकते हैं, ए बी सी डी लगा सकते हैं। इसके जगह पर इस तरह से एरो मार्क आप लगा सकते हैं। जैसा डिजाइनिंग करना है ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कैसा यहाँ पे डिजाइन करते हैं। poster डिजाइनिंग का मतलब ही होता है डिजाइन करना, एक अच्छा यूनिक। अब इसका देखिए, इसका जो है एक इमेजिनेशन है, ठीक है ना, आप अपने से सोचो कि किस तरह से बनाए, मतलब कि एक कल्पना के इमेजिनेशन कीजिए, इमेजिनेशन करके और आप एक अच्छे ढंग से बना सकते हैं। जरूरी नहीं है कि poster बनाएंगे तो इसी तरह से बनाएंगे, आप अपने अनुसार बना सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। ये हो गया। अब उसके बाद जो है यहां पर जो है फ्रेंड कि इस तरह से आप, हम यहाँ पे बड़ा वाला स्टार मार्क दे दिए हैं और लिख दिए हैं डोंट थिंक, मत सोचो, टेक अ डिसीजन, निर्णय लो, ठीक है, सोचो मत, निर्णय लो। तो इस देखिए इसको हम स्टार मार्क में कर दिए हैं। आप चाहे तो ऐसा वाला आप या इधर भी बना सकते हैं, इसको बनाने का कोई डिफिकल्ट नहीं। इस तरह से करके आपको क्या कर देना है, कर देना है, ठीक है फ्रेंड। तो इस तरह से आप दो तीन जगह, दो या तीन आपकी मर्जी, इस तरह से आप कोटेशन कहीं और डाल सकते हैं। तो इस तरह से कर देना है। अब उसके बाद जो है आपको क्या कर देना है कि इशूड, मतलब इशूड किसके द्वारा हो रहा है, ठीक है ना। तो आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है किसके द्वारा, बिहाल्फ आइस बैंक, मतलब किसके द्वारा, किसकी ओर से, तो आई बैंक के द्वारा हो रहा है, एम्स न्यू दिल्ली। अगर क्वेश्चन में यहां रहा था कि health department government of Jharkhand, तो हम यह लिख देते issued by health department government of Jharkhand, government of Rajasthan, government of Bihar, government of जो भी आपका स्टेट वाइज अगर आता है तो स्टेट नाम डाल देंगे, ठीक है। या मान लीजिए कि हेल्थ डिपार्टमेंट है तो हेल्थ डिपार्टमेंट लिख देंगे। तो हम यहाँ जो हमारा क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, कि बिहाल आइस बैंक, मतलब कि इसकी ओर से AIIMS new Delhi, AIIMS new Delhi के द्वारा ये जारी किया जा रहा है। तो हम लिख दिए issued by ice bank AIIMS new Delhi, ठीक है फ्रेंड। और लास्ट में सबसे जरूरी बात, ध्यान में रखने लायक बात है, सबसे लास्ट में आपको क्या करना है कि एक अच्छा ढंग से इस तरह से आपको बॉक्स में क्लोज करना है, ठीक है। बॉक्स बना देंगे अच्छा ढंग से, इस तरह से मेरा हो गया poster डिजाइनिंग। तो देखिए बहुत सिंपल है, कोई खास डिफिकल्ट नहीं है। अगर आप ग्रामर नहीं भी जानते, आप देखिए इसमें ग्रामर का यूज कहाँ किया गया है, एकदम ना के बराबर ग्रामर का यूज किया गया है, ठीक है फ्रेंड। तो आप इसको अच्छे ढंग से एक इमेजिनेशन के माध्यम से आप इमेजिंग करो और एक अच्छा poster design कर सकते हो फ्रेंड। एकदम सिंपल है, इसमें ग्रामर का यूज एकदम ना के बराबर है, ठीक है। तो ये रहा हमारा आज का poster making. तो इसका आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो प्लीज टेक इट। तो फ्रेंड आज का इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज हमारे चैनल इंग्लिश स्टडी जोन को आप सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि मैं इसी तरह से इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहूं। तो ठीक है फ्रेंड, मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक्स। खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और आप अपने काम में व्यस्त रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।